जय श्री राम दोस्तों। तो फाइनली adipurush का फाइनल ट्रेलर रिलीज़ हो गया है, आज रिलीज़ हुआ है नौ बजे। और मैं ज़्यादा एक्साइटेड था सैफ अली खान का लुक को लेके। मैं देखना चाहता था कि जो सैफ अली खान को रावण बनाया गया है, इसमें जो इधर से कट मारा गया है या स्पाइक कट है और औरंग औरंगजेब जैसी दाढ़ी है, तो इसमें क्या बदलाव किया गया। तो जहाँ तक मुझे लगता है इसमें कुछ बदलाव नहीं किया गया है, इसीलिए रावण का फेस फाइनल ट्रेलर में भी रिवील नहीं किया गया है, छुपाया गया है, क्योंकि उनको पता था कि वो पब्लिक देख लेगी तो फिर से ट्रोल करने लगेगी और इनका ट्रोल होना बनता है, ये ट्रोल होंगे मुझे पता है। बस ये दिक्कत बस यही हो रहा है कि सही से इनका विरोध भी नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि रामायण के ऊपर ये मूवी है और श्री राम जी का इसमें दिखाया गया है, जो भी है, मतलब हेट करे तो कैसे करें हम, क्योंकि om raut बहुत ही उनका मुझे लगता है कि साला एकदम बकवास डायरेक्शन है उनका। क्या उनका क्या उनका सोच था, क्या सोच क्या इस तरह का लुक दिए कैरेक्टर को, और पूरी मूवी एनिमेटेड लग रही है। उसमें जो सांप का सीन दिखाया गया था वो भी एनिमेटेड, मतलब टोटल एनिमेटेड। थोड़ा बहुत तो क्या बोला जाए, वी एफ एक्स, हाँ लास्ट का जो सीन था जिसमें सैफ अली खान रावण के अवतार में दिखाई देते हैं, जो V F X, V F X जो था बहुत तगड़ा वाला था, अच्छा था, वी एफ एक्स लग रहा था, और जो तो त्रिशूल लिए रहते हैं और बहुत अच्छा लग रहा था, लेकिन चेहरा रिवील नहीं किया गया। उनको पता था कि देखते ही पब्लिक भड़क जाएगी और इनको ट्रोल करना शुरू कर देगी, और ये ट्रोल होंगे और होंगे और होंगे। जो फिर भी लोग थोड़ा बहुत सपोर्ट कर रहे हैं वो इसलिए कि ये रामायण के ऊपर ये स्टोरी है और इस स्टोरी पहले सबको पता है। फिर भी लोग एक्साइटेड थे कि यार इसको इतने बड़े लेवल पर बनाया गया, prabhas जैसे एक्टर को लिया गया है, तो कुछ मतलब कुछ बवाल ही कुछ अच्छा ही बन के निकलेगा। लेकिन अफसोस om raut जी इतना समय लिए फिर भी क्या आपने किया, कुछ मुझे नहीं लगता कुछ खास बदलाव हुआ है। ओवरऑल मुझे ट्रेलर देख के कुछ मज़ा नहीं आया। फाइनल ट्रेलर इस तरह से हाइप बनाया गया था, इस तरह से मतलब कि इसको लॉन्च किया गया, लग रहा था कि फाइनल जो ट्रेलर बहुत ज़बरदस्त होगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। जो पहला ट्रेलर था और इस और इस ट्रेलर में कुछ ज़्यादा अंतर नहीं है। ले देख के पब्लिक थोड़ा एक्साइटेड थी रावण को लुक को देख के, वो रुक उनके लुक को देखने के लिए, क्योंकि पहले ट्रेलर में रावण का लुक नहीं दिखाया गया था और दूसरे ट्रेलर में भी रावण का लुक नहीं दिखाया गया है। तो यहीं से समझदार को इशारा काफ़ी है कि उनके लुक में कुछ बदलाव नहीं किया गया, रावण औरंगजेब के लुक में दिखाई देने वाले हैं। और श्री राम जी जो कैरेक्टर निभा रहे हैं यार, वो यार थोड़ा सा यार बताओ साला, इतनी पुरानी रामायण सागर की जो रामायण थी यार, उसमें जो मेकअप किया गया था दारा सिंह जी का हनुमान जी के लुक को लेके, कितना अच्छा उनका मेकअप किया गया था। और जो adipurush में हनुमान जी बने हैं, ये तो लगता है खाली मुंह में हवा भरे हुए ऐसे, हम्म मतलब कि ऐसा कहीं से नहीं लग रहा है कि हनुमान जी हैं यार, उनको भी यार अब भगवान है भरोसे ये मूवी है भैया। अब मुझे लगता है कि स्टोरी में दम है इसीलिए मूवी चल सकती है, बाकी तो यार कार्टून मूवी की तरह ही है। बाकी हमें तो पसंद नहीं आया, तो मैं मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया। और फिंगर क्रॉस करते हैं, मुझे उम्मीद है कि यार जैसा मैं सोच रहा हूँ, जैसा मैंने कहा है वैसा ना निकले। बाकी जो बैकग्राउंड म्यूजिक बजा था वो अच्छा था, काफ़ी ठीक था। और ओवरऑल ही मुझे ट्रेलर पसंद नहीं आया, एकदम बेकार लगा, एकदम बकवास। अब मैं क्या बोलूँ, बस मूवी रिलीज़ होगा तब देखा जाएगा कि इसमें क्या क्या बकवास सीन है और क्या क्या अच्छा सीन है। तो स्टोरी तो पहले सबको पहले से ही सबको पता है, तो बस इतना ही। बाकी यार क्या बोला जाए, मुझे पता है कि Prabhas के फैंस आके मेरे को खूब गाली देने वाले हैं कमेंट बॉक्स में, लेकिन ठीक है, उनका भी स्वागत है भैया। मुझे जो ठीक लगा मैंने review किया, और सबका अपना अलग अलग सोचना है भैया, मेरा मुझे जो लगा मैंने कहा। बाकी मिलते हैं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।